जय माता दी दोस्तों, स्वागत है आपका अपने अपने चैनल पर dimplevlogz पर। तो बात करनी है आपसे सोलह गांठें सोलह तंदे। तो mahalaxmi को मनाने के लिए ये व्रत शुरू हो जाते हैं। सोलह व्रत होते हैं, राधा अष्टमी वाले दिन से स्टार्ट हो जाते हैं mahalaxmi को मनाने के लिए। तो अग्रवाल समाज में जो है वो धागे वो ले लेते हैं राधा अष्टमी वाले दिन से ही। तो जो इस तो यहाँ पर आप देख सकते हो एक खूबसूरत सा धागा मैं आपको यहाँ पे दिखा रही हूँ। तो ये ऐसे करके बांधा जाता है, सीधे हाथ को छुआ के आप उल्टे हाथ पे बांधते हो। ये व्रत जो है वो बेटों के लिए रखा जाता है, लेकिन आजकल बेटा और बेटी में कोई भी अंतर नहीं है। और आप ये धागा जो है घर पर भी बना सकते हो। सूती धागे की सोलह तंद लेकर उस पर सोलह गांठ लगा सकते हो। और कई औरतें जो हैं वो उसको केसर के पानी में डुबोकर पीला करती हैं, या फिर कई हल्दी के साथ लगाती हैं, और या फिर कई पीले रंग से भी उनको रंग देती हैं। आपके घर में जितने भी मेंबर हैं उनके नाम से आप एक एक धागा लीजिए। जैसे कि मेरे बेटा और बेटी हैं तो मैं उनके एक एक नाम का धागा लूँगी, एक अपने हस्बैंड के नाम का और एक मेरे नाम का और एक mahalaxmi के नाम का। ये पांच धागे मैं अपने हाथ पर बांधूंगी। और पूजा करने के लिए हमें चाहिए भीगे हुए चने, दूर्वा और मीठी रोटियाँ। मीठी रोटियां आप गुड़ या चीनी से भी बना सकती हैं। ये व्रत जो है वो सप्तमी और अष्टमी को होता है। सप्तमी यानी पितृपक्ष के सातवें दिन और आठवें दिन। तो अग्रवाल समाज में सप्तमी करी जाती है और हम लोग अष्टमी करते हैं। सुबह नहाने धोने के बाद, हाथ पर धागा बांधने के बाद आप दूध या चाय कुछ भी ले सकते हैं। उसके बाद आपको कथा सुनने तक उससे पहले कुछ भी नहीं लेना, क्योंकि ये निर्जला व्रत होता है। और कथा सुनने के बाद जो धागे हैं आप वो मंदिर में पंडित जी को, पुजारी जी को दे देंगे, क्योंकि जब वो, वो कथा सुनाते हैं तो वो सामने उन्होंने मिट्टी का घोड़ा बनाकर रखा होता है, तो उस घोड़े के आगे आप चढ़ा दोगे माता रानी का ध्यान करके। कथा सुनने के बाद सब औरतें इकट्ठा होकर बेरी के पास जाती हैं और बेरी के ऊपर वो चने जो भीगे हुए साथ लेकर जाती हैं उसको आटे में लपेटकर आटे में थोड़ी सी हल्दी मिक्स कर ली जाती है, क्योंकि पेड़ पे वो अच्छे से लग जाए। तो सोलह चने के दाने, आप काले चने के दाने उसके ऊपर लगाए जाते हैं और साथ में कुछ औरतें बोलती भी हैं, बेरी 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 तेनू बेर लगन बथेरे, तेनू पत्तियां दी छां, मैनू पुत्त पोतरियां दी छां। तो ऐसे वो अपने परिवार के लिए सुख समृद्धि मांगती है माता रानी से। तो घर आकर वो चाय वगैरह पी सकती हैं और रात होने का इंतज़ार करती हैं। जब तारा निकलता है फिर वो तारे को अर्घ देती हैं मीठी रोटी के साथ। और जो मीठी रोटी, कुछ मीठी रोटियां वो मंदिर में पुजारी जी को दे आती हैं और उसमें से एक रोटी रख लेती हैं जिससे वो अर्घ देती हैं और अपने पुत्र की लंबी आयु के लिए मनोकामना करती हैं, अपने घर की सुख समृद्धि के लिए भगवान से प्रार्थना करती हैं।
तो ऐसे जो व्रत है संपन्न होता है। तो आपको मुझे मेरी वीडियो कैसी लगी? अगर अच्छी लगी, थोड़ी सी भी अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करना और शेयर करना। Mahalaxmi सब पर अपनी कृपा बनाए रखे। जय Mahalaxmi.